नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है अपने YouTube channel education with Dil Mohammad में। दोस्तों आज हम लोग खेल प्रतियोगिता में भाग तीन, मैं बताना चाहूँगा साथियों कि मैं अपने चैनल पे खेल प्रतियोगिता से दो वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। ये खेल प्रतियोगिता का तीसरा वीडियो है जिसमें हम लोग 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का रिवीजन करेंगे जो सभी एग्जामों जैसे TGT, PGT, KVS, NVS और physical education से जितने भी एग्जाम होते हैं सभी एग्जामों के लिए महत्वपूर्ण है। तो साथियों आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है और चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ऑल पे क्लिक कर दें ताकि नेक्स्ट आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और साथियों मेरा जो दो वीडियो है उसको यदि आप देखना चाहें तो हमारे प्ले लिस्ट में जा करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। उसके साथ ही साथ मैं अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक डाल दूंगा, तो आप वहां से भी उस वीडियो को देख सकते हैं। तो आइए साथियों बिना देरी किए हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इसमें क्वेश्चन है साथियों, एक राष्ट्रीय टीम का खिलाड़ी उत्तम परिणाम देने के लिए निरंतर प्रयास करे, इसके लिए उस टीम के कप्तान को विशेष रूप से कैसा होना चाहिए? तो ये N V S T G T 2016 का क्वेश्चन है साथियों। तो ए ऑप्शन है सत्ताधारी और बी ऑप्शन है अनुमति बोधक और सी ऑप्शन है साधिकार और डी ऑप्शन है लोकतांत्रिक या प्रजातांत्रिक। तो साथियों इसका डी ऑप्शन राइट हो जाता है, लोकतांत्रिक या प्रजातांत्रिक। तो ये डी ऑप्शन, अगर इसमें प्रजातांत्रिक साथियों ऑप्शन होता तो भी सही होता और लोकतांत्रिक होता केवल तो भी सही होता, लेकिन यहाँ लोकतांत्रिक और प्रजातांत्रिक दोनों दिया है, इसलिए दोनों आप ये जो है डी ऑप्शन हमारा सही है। और इस क्वेश्चन की साथियों व्याख्या भी हम साथ ही साथ देखते चलेंगे। कप्तान को अपने टीम के सदस्यों के प्रति लोकतांत्रिक व्यवहार रखना चाहिए जिससे खिलाड़ियों में मतभेद पैदा न हो और एक राष्ट्रीय टीम का खिलाड़ी अपने टीम के प्रति उत्तम परिणाम देने के लिए निरंतर प्रयास करे, जिससे टीम के कप्तान को प्रजातांत्रिक व्यवहार रखना चाहिए। उसके बाद साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब एक समूह के सदस्यों में आपस में आकर्षण देखा जाता है तो वह समूह कहलाता है। तो आपस में आकर्षण देखा जाता है वह समूह क्या कहलाता है साथियों? तो ए ऑप्शन है भीड़ और बी ऑप्शन है संशक्तिशील और सी ऑप्शन है टीम और डी ऑप्शन है प्राथमिक समूह। तो साथियों संशक्तिशील इसका राइट उत्तर हो जाता है, तो इसका बी ऑप्शन हमारा राइट है।
उसके बाद साथियों इसकी व्याख्या में भी देख लेते हैं। किसी एक समूह के लोगों के बीच आपस में एक दूसरे में आकर्षण देखा जाता है तो वह एक दूसरे से जोड़ने वाला या संशक्तिशील समूह कहलाता है। उसके बाद साथियों अगला क्वेश्चन है, कौन सी टेनिस प्रतियोगिता दूसरी सबसे पुरानी ग्रैंड स्लैम टेनिस प्रतियोगिता है? तो ए है ऑस्ट्रेलियाई ओपन और बी है फ्रेंच ओपन और सी है अमेरिकी ओपन और डी ऑप्शन है बिम बिम्ब बिम्डंडल बिम्बंडल सॉरी बिम्बंडल है। तो इसका राइट आंसर साथियों, इसका राइट आंसर हो जाता है सी ऑप्शन अमेरिकी ओपन। तो इसका ऑप्शन सी हमारा राइट है। उसके बाद साथियों अगला क्वेश्चन है, राउंड रोबिन को दिया गया एक नाम है। तो राउंड रोबिन से संबंध क्या है या दिया हुआ क्या नाम है? तो ए ऑप्शन है नाक आउट tournament और बी है लैंडर tournament और सी है लीग किस्म की प्रतियोगिता और डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका साथियों इसका भी लीग किस्म की प्रतियोगिता ये राउंड रॉबिन को दिया गया एक नाम है। उसके बाद साथियों इसकी व्याख्या है, लीग tournament को राउंड रॉबिन tournament भी कहते हैं। इसमें प्रत्येक टीम को भाग लेने वाली सभी टीमों से मैच खेलना पड़ता है, जिसमें हार जीत के प्राप्त अंकों से फाइनल तय होता है। श्री बर्गर ये पहले व्यक्ति थे जिन्होंने लीग प्रतियोगिता की कल्पना की थी, इसलिए इसे बर्गर सिस्टम भी कहते हैं। उसके बाद साथियों अगला क्वेश्चन है, आई ए ए एफ का पूरा नाम क्या है? तो ए ऑप्शन है इंटरनेशनल एमेट्यूर एथलेटिक्स फेडरेशन और बी ऑप्शन है इंडियन एमेट्यूर एथलेटिक्स फेडरेशन और सी ऑप्शन है Indian association of athletics and field events और डी ऑप्शन है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो साथियों इसका जो है राइट आंसर हो जाता है इंटरनेशनल एमेट्यूर एथलेटिक्स फेडरेशन, यानी ए ऑप्शन इसका साथियों राइट उत्तर है। उसके बाद साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं, राउंड रॉबिन प्रतियोगिता में डबल लीग के प्रकार के कुल मैचों की संख्या निकालने का सूत्र। तो ए ऑप्शन है एन minus two upon two और बी ऑप्शन है एन और कोष्टक में एन माइनस वन और सी ऑप्शन है एन एन प्लस वन और डी ऑप्शन है N plus two upon two. तो डबल लीग के लिए साथियों पूछ रहा है तो इसमें बी ऑप्शन राइट हो जाएगा एन और एन माइनस वन। तो ये सूत्र होता है साथियों और इसकी व्याख्या है राउंड रॉबिन प्रतियोगिता बर्गर बर्गर सिस्टम में डबल लीग में कुल मैचों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र एन गुणे एन माइनस वन होता है। नोट एन कुल टीमों की संख्या, यानी एन को जो है टीमों की संख्या हम रखते हैं। उसके बाद साथियों अगला क्वेश्चन है, प्रभावशाली टीम वातावरण किसके द्वारा विकसित होता है? तो पहला ऑप्शन है सामाजिक समर्थन और दूसरा है विशिष्टता और तीसरा है समीपता और पांच चौथा है निष्पक्षता और पांचवा है व्यक्तिगत उत्कृष्ट। और इसमें साथियों कूट दिया हुआ है, ए ऑप्शन में है एक दो और चार और पाँच और बी ऑप्शन में है एक दो तीन चार पाँच और सी ऑप्शन में है एक दो तीन और चौथा और डी ऑप्शन में है तीन और चौथा पांचवा और एक। तो इसको साथियों हमें सही क्रम में लेना लगाना है, ये कूट है। तो इसका साथियों राइट उत्तर हो जाता है पहला और दूसरा तीसरा और चौथा, यानी सीरियल से रहेगा सारा, यानी कि सामाजिक समर्थन और उसके बाद है तो विशिष्टता और समीपता और चौथा ऑप्शन हो जाता है निष्पक्षता, व्यक्तिगत उत्कृष्ट इसमें नहीं है। तो साथियों इसका सी ऑप्शन हमारा राइट उत्तर है। तो इसकी भी व्याख्या देखते हैं, सामाजिक समर्थन, विशिष्टता, समीपता, निष्पक्षता। उसके बाद साथियों अगला क्वेश्चन है प्रतियोगिता केवल, तो इसमें एक सीखी गई सामाजिक प्रक्रिया है और चरित्र विकास को फलोत्पादक रणनीति है और व्यक्ति के विकास के लिए विध्वंसकारी है और डी ऑप्शन है मानव विकास के लिए अनिवार्य है। तो इसमें साथियों एक सीखी गई सामाजिक प्रक्रिया है, प्रतियोगिता का संबंध एक सीखी गई सामाजिक प्रक्रिया है। तो इसकी व्याख्या है साथियों, प्रतियोगिता समाज के द्वारा तथा समाज के वातावरण का वह अंग है जो व्यक्ति के बीच में गतिविधियों का अनुसरण करने की क्षमता का आकलन किया जाता है। यह प्रक्रिया समाज में ही संभव है। प्रतियोगिता एक समाज का चेहरा होता है। तो इसके बाद साथियों अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके कारण इन दिनों कारपोरेट घराने खेल कूद की ओर आकृष्ट हो रहे हैं? तो ए है टूर्नामेंटों की अधिक संख्या और बी है मीडिया प्रचार और सी ऑप्शन है खेल कूद उद्योगों का विकास और डी ऑप्शन है एथलीटों पर बहुत अधिक दाव। तो साथियों इसका राइट आंसर हो जाता है खेल कूद उद्योगों का विकास, यानी कि सी ऑप्शन है राइट इसका। उसके बाद साथियों इसकी व्याख्या है खेल कूद उद्योगों के विकास के कारण इन दिनों कारपोरेट घराने खेल कूद की ओर आकृष्ट हो रहे हैं, क्योंकि खेल कूद में कारपोरेट घराने के आने के कारण खिलाड़ियों के चुनाव तथा देश में उभरती प्रतिभाओं का चयन का रास्ता खुलता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, यदि किसी नॉकआउट tournament में 19 टीमें भाग ले रही हैं तो कितनी बाई दी जाएगी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। ए ऑप्शन है तीन, बी ऑप्शन है सात और सी ऑप्शन है तेरह और डी ऑप्शन है अट्ठारह। तो इसका राइट उत्तर हो जाएगा तेरह। तो तेरह साथियों इसका राइट उत्तर है। यदि किसी नॉकआउट tournament में उन्नीस टीमें भाग ले रही हैं तो कितनी बाई दी जाएगी? तो तेरह बाई दी जाएगी। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, किसी नॉकआउट प्रतियोगिता में यदि टीमों की संख्या दस हो तो इसमें से राउंड होंगे, दस टीमों में कितने राउंड होंगे? तो इसका साथियों ए ऑप्शन है चार और बी ऑप्शन है पाँच और सी ऑप्शन है सात और डी ऑप्शन है नौ। तो इसमें ए ऑप्शन हमारा राइट उत्तर है, चार राउंड होंगे। उसके बाद साथियों अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, ऐसा कहा जाता है कि श्री बर्गर वो पहले व्यक्ति थे जिन्होंने प्रतियोगिता की कल्पना की थी जिसमें बर्गर सिस्टम भी कहा जाता है। तो किस प्रतियोगिता की कल्पना की थी साथियों? तो नॉकआउट और लीग कॉम्बिनेशन और चैलेंज। तो साथियों आप बार बार ये क्वेश्चन आता है साथियों, तो ये जो है लीग प्रतियोगिता की कल्पना की थी, इसलिए बी ऑप्शन इसका राइट है। और इसकी व्याख्या है, लीग tournament को राउंड रॉबिन tournament भी कहते हैं। इस tournament में प्रत्येक टीम को भाग लेने वाली सभी टीमों के साथ मैच खेलना होता है, भले ही कोई टीम जीत जाए या हार जाए। श्री बर्गर प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने लीग प्रतियोगिता की कल्पना की थी। इस प्रतियोगिता को बर्गर सिस्टम भी कहा जाता है। उसके बाद साथियों अगला क्वेश्चन है, किसी नॉकआउट पद्धति में पराजित टीमों को दोबारा खेलने का अवसर मिलता है, तो कब मिलता है? किस नॉकआउट में जो है पराजित टीमों को दोबारा खेलने का मौका मिलता है? पहला है ए, ए ऑप्शन है सिंगल नॉकआउट पद्धति, और बी ऑप्शन है डबल नॉकआउट पद्धति, और सी ऑप्शन है बैगनाल वाइल्ड पद्धति, और डी ऑप्शन है ना नाक आउट कम लीग पद्धति। तो इसका साथियों डबल नॉकआउट पद्धति में जो है दोबारा खेलने का मौका मिलता है, तो बी ऑप्शन इसका राइट उत्तर है। उसके बाद साथियों इसकी व्याख्या है डबल नॉकआउट अथवा double elimination tournament consolation type second का विस्तार है, जिसके अंदर पराजित दल या खिलाड़ी को खेलने का अतिरिक्त अवसर प्राप्त होता है, जिससे वह पुनः विजेता बन सके। उसके बाद साथियों अगला क्वेश्चन है, कुल 11 टीमों में 22 की संख्या होगी। तो साथियों ए ऑप्शन है कुल आठ बाईस, कुल पाँच बाईस, कुल सात बाईस और कुल चार बाईस। तो साथियों इसका राइट आंसर हो जाता है कुल पाँच बाईस, तो बी ऑप्शन हमारा राइट उत्तर है। उसके बाद साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, पाठशाला में शारीरिक शिक्षा के कार्यक्रमों को ख्याति प्रदान करने वाला मुख्य उपागमन है। तो ए है शिक्षक गण, गण, बी है विद्यार्थी और सी है विज्ञापन और डी ऑप्शन है अंतर पाठशाला क्रीड़ा स्पर्धाएं। तो इसका साथियों राइट उत्तर हो जाता है अंतः पाठशाला क्रीड़ा प्रतिभाएं। उसके बाद इसकी व्याख्या है, इंट्राम्यूरल्स का अर्थ इन उन गतिविधियों या क्रियाओं से है जो चारदीवारी या संस्थान के अंदर खेली जाती हैं। यह प्रतियोगिता एक संस्थान के सभी विद्यार्थियों को खेल में भाग लेने के लिए अभिप्रेरित करने वाला सर्वोत्तम साधन है। उसके बाद साथियों अगला क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा में समय सारणी को प्रभावित करने वाले कारक। ए ऑप्शन है विद्यार्थियों की संख्या, बी है उपकरण की उपलब्धता और सी है वातावरण और डी है उपरोक्त। तो साथियों इसमें जो है सभी ऑप्शन सही है, इसलिए उपरोक्त सभी। तो इसका साथियों व्याख्या है, शारीरिक शिक्षा में समय सारणी को प्रभावित करने वाले कारक विद्यार्थियों की संख्या, उपकरण की उपलब्धता, समयावधि, वातावरण, अध्यापक संख्या आदि। और उसके बाद साथियों अगला क्वेश्चन है, स्टेयर एवं पिरामिड प्रकार है। तो ए ऑप्शन है सीढ़ीनुमा प्रतियोगिता के, और बी ऑप्शन है चुनौती प्रतियोगिता के, और सी ऑप्शन है लीग प्रतियोगिता के, और डी ऑप्शन कॉम्बिनेशन प्रतियोगिता के। तो इसका साथियों चुनौती प्रतियोगिता इसका राइट उत्तर हो जाएगा पिरा स्टेयर एवं पिरामिड प्रकार चुनौती प्रतियोगिता के। तो इसका बी ऑप्शन हमारा राइट उत्तर है साथियों।
उसके बाद साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं, बजट बनाने का प्रथम चरण है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। तो ए ऑप्शन है आय की खोज, और बी है खर्च का अनुमान, और सी है योजना और सुविधाएं एवं कार्मिक समूह। तो इसका साथियों राइट उत्तर हो जाता है योजना। बजट बनाने का प्रथम चरण होता है योजना बनाना। उसके बाद साथियों इसकी व्याख्या है, बजट बनाने का प्रथम चरण योजना प्लानिंग है, इसमें सबसे पहले योजना तैयार की जाती है। उसके बाद साथियों संस्था की चारदीवारी के अंदर आयोजित प्रतियोगिता को कहते हैं इंट्राम्यूरल्स, एक्स्ट्राम्यूरल्स, हॉल के में आयोजित प्रतियोगिता, मैदान में आयोजित प्रतियोगिता। तो इसका राइट उत्तर साथियों ये हो जाता है इंट्राम्यूरल। उसके बाद साथियों इसकी व्याख्या है, संस्था के चारदीवारी के अंदर आयोजित प्रतियोगिता को इंट्राम्यूरल्स tournament कहते हैं। साथियों मैं बताना चाहूँगा कि यदि क्वेश्चन ये भी दे दे कि एक विद्यालय के, एक विद्यालय में यदि विभिन्न कक्षाओं के बीचों में प्रतियोगिता कराई जाती है तो कौन सी प्रतियोगिता होती है, तो वो भी इंट्राम्यूरल्स होती है। उसके बाद साथियों अगला क्वेश्चन और आखिरी क्वेश्चन है, खेल प्रतियोगिता आयोजित करने हेतु प्रबंधन का मुख्य सिद्धांत है। ये है योजना, बी है व्यवस्थापन, और सी है आय व्यय लेखा, और डी है उपरोक्त। तो इसका साथियों सभी ऑप्शन इसके सही हैं, उपरोक्त सभी। तो इसकी व्याख्या है खेल प्रतियोगिता आयोजित करने हेतु प्रबंधन का मुख्य सिद्धांत योजना, व्यवस्थापन और आय व्यय लेखा, ये सभी जो है खेल प्रतियोगिता आयोजित करने हेतु प्रबंधन का मुख्य सिद्धांत है। तो साथियों मैं आशा करता हूं कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा और साथियों ये वीडियो आपको पसंद आएगा। इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें और कमेंट करें, और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पे टिक कर दें ताकि नेक्स्ट आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और साथियों आप जो है physical education से संबंधित मैं बहुत सारे वीडियो अपलोड कर चुका हूं, तो आप हमारे प्ले लिस्ट में जा करके सभी वीडियो का रिवीजन करें और परीक्षा में अपने अंक सुनिश्चित करें। इसी के साथ साथियों आपसे विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।